आज हम देखने वाले हैं कि desktop पे power button किस तरह से create करते हैं तो हमें right click करना है और new को click करने के बाद हमें जाना है shortcut में यहां हमें लिखना है slide to shutdown.exe यह लिखने के बाद हमें next करना है और finish तो हमारे पास एक desktop पे button आ गया है अब हमें इसका icon chain करना है तो उस पर cursor रखने के बाद right click करना है और properties में जाना है यहां जाने के बाद यहां change icon जो लिखा है उसे click करेंगे हम तो हमारे पास बहुत से icon दिखाई देंगे यहां पर हमें इससे select करना है और ok करना है apply करने के बाद इससे ok करना है तो दीखी इसका icon change हो गया है अब मैं इसे double click करता हूँ तो हमारे पास इस तरह से एक window show होगा एक screen show होगी मैं अगर इसे slide down करता हूँ तो laptop बंद हो जाएगा इसी तरह के videos के लिए आप मेरे channel को subscribe कीजिए